आखिल, सबस्क्राइक सब्सक्राइम हमने इंडेस्टेम्ट किया आउडबाइंड वार्गिटिंग क्या होती है हमसद्रेंड को साइड बेसड कम्पेर करें और यह देखें कि outbound और inbound में exactly difference कहां पे आता है तो outbound basically एक push marketing है लेकिन inbound pull marketing है इसका मतलब किया है तो basically inbound में लोग क्या करते हैं कि marketer जो है वो educate करता है जबके outbound में वो simply sell करता है तो आपके पाद कोई product है जो outbound का method यह है कि आप बस लोगों को दिखाते रहें कोई ना कोई खरीद लेगा जबके inbound में लोगों को दिखाना नहीं है लोगों को समझाना है और उनको बताना है किसके क्या फायदे है और जब वो ready होगा तब वो खरीदेगा inbound में यह होता है कि वो two-way communication होती है जबके outbound में वो one-way communication होती है inbound में आप लोगों की सुनते है आप feedback understand करते हैं क्या लोग समझ रहे हैं, क्या चाह रहे हैं, क्या नहीं चाह रहे हैं then आप उनको help करते हैं और उसके बाद again trust win करتे हैं के बाद product sell करते हैं जबकि outbound में यह नहीं होता है outbound में सिर्फ one way message होता है आपने बस एक इस्टियार लगा दिया आपने बस billboard लगा दिया या आपने facebook पर या google पर भी ad लगा दिया वो one way communication है वो two way communication नहीं है लोग आपको नहीं बता सकते कि इसमें क्या मसला आ रहा है उनको उसके बाद एक और पॉइंट है कि inbound में आपका content जीता है जितना अच्छा हुआ content होगा उतने ज़्यादा लोग आपके convert होंगे तो आपको sell भी नहीं करना पड़ता अगर आप अपना content अच्छा कर लें आप अपनी product के बारे में वीडियो चीप बना लें आप उसके बारे में article अच्छा लिख लें ब्लॉग अच्छा लिख लें तो लोग उतना खुद आएंगे आपके पास और खुद ही convert होने लग जाएंगे आपको content अच्छा होगा तो आपकी product ज़्यादा बिकेगी लेकि इन outbound में content पर focus नहीं होता है budget पर focus होता है budget जितना ज़्यादा होगा उतना ज़्यादा विन करेंगे जितना ज़्यादा आप लोगों को दिखाते रहेंगे जहाँ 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 दिखाते रहेंगे वो product विन करती रहेंगे क्योंकि उस लोगों को जेन में होगा कभी ना कभी कोई बाय कर लेगा फिर आखिर में जो marketer है inbound marketer वो लोगों से permission लेके बात करता है वो पहले आप मारकेटर हैं तो आप अपनी आडिन्स से पहले request करेंगे कि अगर आपको ये e-book चाहिए तो download करें download करने के लिए आप email sign up करवाते हैं और उनको नाम पूछते हैं उनके बाकी details पूछते हैं जबके outbound में जो है वो सिर्फ और सिर्फ इंटरप्ट करता है experience कि वो permission नहीं लेता अगर आप TV देख रहे हैं तो आपको पूछा नहीं जाता कि हम आपको आड दिखा देए बस आपको आड दिखाया जाता है आप अखबार पढ़ रहे हैं तो आपको आपको वहाँ पर आड दिखाया जाता है बक्या खबर आप बाकी अगले pages में जाके पढ़ते हैं अगर आप Facebook में या दूसरे चैनल के में जहाँ पर आड चलते हैं Google की भी बात करें वहाँ पर भी आपसे इजादत नहीं ली जाती तो यह basically यह major difference है inbound में और outbound में और आने वाला वक्त inbound का इसलिए ज्यादा है क्योंके लोग mature होगी है लोग अब conscious होगी है वो नहीं चाहते हैं कि आप उनको experience disturb करें और यहीं वज़ा है कि inbound ज्यादा win कर रही है कि वो लोगों को चूंके इजादत की बिना पर वो इजादत के बाद उनसे बात करते हैं और सिर्फ अच्छा content की बेस पे वो जीतते हैं तो यह सारी चीजें जो है अब आइसलिए साथ दुनिया में digital जो है वो inbound के जा रही है और यह मुझे इसलिए पता है कि तकरीपन 10 साल से मैं लोगों के साथ काम कर रहा हूं और वो लोग बिलकुल भी पसान नहीं करते हैं कि उनको कोई disturb करें या वो किसी को disturb करें तो बेसिकली पाकिसान भी आइसलिए साथ का रुजाना आ रहा है लेकिन अभी ज़्यादा नहीं आया अगर आप अच्छा माकटर्ण बनना चाहते हैं तो आपको भी inbound की बहुत अच्छा ज़रूरत है मैं आपको इसको एक example के साथ समझाना चाहूंगा आपको फिर ज़्यादा अच्छा समझा ज़ेगा कि basically inbound और outbound कहां differentiate करता है तो example यह है कि let's suppose कि आप insurance company है या आपका client एक insurance company है जिसके लिए आप में marketing करनी है अब आप क्या करेंगे एक तरीका यह है outbound का कि आप लोगों को जाएंगे जाके उनको बताएंगे यह insurance है और आप खरीद लें आप बेशक उनको call कर सकते हैं SMS कर सकते हैं वो सारी शीज़ें जो आप add के दूरू चला सकते हैं जबसी कर सकते हैं वो आप सब करेंगे problem उसमें यह है कि उसमें आपको यह नहीं पता कि वो user ready भी था के नहीं था या उसने आप से कुछ मांगा भी था के नहीं आप बस उनको call करेंगे और अपनी पारट बेचना शुरू कर देंगे यह होता है outbound का तरीका यह होता है मतलब कि push marketing या बिल्क जबस्ती अपना message लोगों को push कर रहे हैं उनकी willingness थी या नहीं थी inbound में यह नहीं होता inbound में basically अगर कोई google में लिखराय के what is insurance या how to buy insurance या which insurance to buy यह सारी वो सवाल हैं जो लोगों को पहले समझ नहीं होते हैं क्योंकि insurance एक ऐसी product नहीं है कि आप जाएं और जाके खरीद के लिए आएं आप लोगों से बात करते हैं आप लोगों से बात करते हैं आप अपनी उसकी budget देखते हैं और आपने कौँसा package देना है उसके फाई देखिया है तो काफी लंबा उसमें process involved है एक interest शो करने से लेकर एक customer बनने तक का इस journey है यह journey outbound नहीं cover कर सकती यह inbound cover कर सकती है और इस journey में आप जो भी लोगों की सवाल हो सकते है insurance buy करने से related तो example insurance क्या होती है आप इस पे एक article लिख सकते है इस पे एक video बना सकते है insurance क्यों जरूरी है इस पे एक article और video बन सकता है insurance किस को चाहिए कौन सी insurance बेतर है आपको बच्चों की insurance करानी है आपको अपनी life की insurance करानी है इन सब पे लोगों को जब आप educate करेंगे जब वो बंदा ready होगा buy करने के लिए वो आप से ही आके buy करेगा क्योंकि आपने time spent किया वो effort लगाई उनको वो समझाने हैं जो उनको नहीं पता था इससे वो trust build होता है जो आम त पाकिस्तान में या दूसी दुनिया में असल में हो यह रहा है कि outbound और inbound का hybrid model चल रहा है hybrid model से मुराज है कि वो outbound भी करते हैं मतलब वो add भी चलाते हैं और साथ content भी create करते हैं मतलब कि जब कुछ धूंडे तो वो आपके content भी उसको मिल जाए तो मैं भी suggest करूंगा कि आप एक method पे मत रहें outbound में जादा recommend नहीं करता लेकिन इसके बगार गुजारा भी नहीं है अक्सर products के लिए अक्सर business models के लिए outbound भी उतना ही जरूरी है जितना inbound लेकिन कोशिची होनी चाहिए कि inbound को आप जादा long term strategy के तोर पे लेके चलें और outbound उनको short term strategy के तोर पे लेके चलें और ultimately इनका mixer बनाकर एक hybrid marketing strategy बनाएं ताके आप foreign ads दिखाकर जो लोग rightly interested हैं मतलो foreign trusted हैं उनसे भी आप sales convert करें और फिर आप बाद में content भी create करें जो लोग आज पढ़ रहे हैं वो 6 मेने बाद चाहिए भी चाहेंगे उनके लिए भी content create करेंग 6 मेने में क्या क्या पढ़ेंगे वो अगर आप नहीं करेंगे तो आपका competitor करेगा तो यह वो आपने traffic win करनी है वो trust build करना है तो आप outbound और inbound को mixer करके एक अच्छी strategy बना सकते हैं